अली बाबा और 40 चोर बहुत साल पहले परसिया के एक शहर में कालीन का एक व्यापारी रहता था उसके दो बेटे थे कासिम और अली बाबा उसका व्यापार अच्छा चल रहा था लेकिन कुछ समय बाद उसकी मौत हो गई जिसके बाद बड़े बेटे कासिम जोकी लालची व्यक्ति था उसने सारे व्यापार पर कबजा कर लिया और अली बाबा को घर से निकाल दिया जिसके बाद अली बाबा और उसकी बीवी दूसरी जगह जाकर रहने लगे और गरीवी में जीवन बिताने लगे अली बाबा जंगल में लकडियां काट कर बेचता था और अपनी बीवी और बच्चों का पालन पोशन करता था यह सब ऐसे ही चल रहा था कि एक दिन अली बाबा जंगल में लकडियां काट रहा था तो उसने चालीस घुरसवार को जंगल में से गुजरते हुए देखा वह एक पेड के पीछे छिप कर यह सब देखने लगा उसने देखा उन सभी घुरसवार के साथ एक पोटली थी और उनके पास खंजर भी था जिससे अली बाबा समझ गया कि यह सब चोर है वो उन सभी को देखी रहा था कि वह सब चालीस चोर एक छोटी पहाडी के सामने जाकर रुख गए उन चोरों के सरदार ने पहाडी के सामने जाकर खुल जा सिमसिम बोला जिसके बाद पहाडी में से एक खुफिया दर्वाजा कुल गया और सारे चोर अंदर चले गए और वो दर्वाजा बंध हो गया ये सब देखकर अली बाबा बहुत हैरान हो गया वो उस पहाड को ऐसे ही कुछ समय देख रहा था कि वो खुफिया दर्वाजा फिर खुला और उसमें से 40 चोर निकले उनके सरदार ने पहाडी से कहा कि बंद हो जा सिम सिम जिसके बाद वो खुफिया दर्वाजा बंद हो गया और 40 चोर वहां से चले गए अली बाबा को बहुत जानने की इच्छा हुई कि आखिर उस पहाड के खुफिया दर्वाजे के अंदर क्या है वो यह जानने के लिए उस पहाड के पास गया और जो चोरों के सरदार ने शब्द बोले थे वही शब्द बोलने लगा खुल जा सिम सिम उसके यह बोलने के बाद दर्वाजा फिर खुल गया और अली बाबा गुफा के अंदर चला गया गुफा के अंदर अली बाबा ने जाकर देखा कि गुफा में बहुत सा सोना, चांदी, हीरे, जवाहरात और सोने के सिख्के रखे थे वो यह सब देखकर बहुत खुश हो गया उसको समझा गया था कि सभी चोर अपनी चोरी और लोट का माल उस पहाड़ी की गुफा में छुपाते है उसने कुछ सोने के सिख्के एक पोटली में भरे और बंद हो जा सिम सिम बोलकर उस गुफा का दरवाजा बंद करके वहां से चला आया उसने यह सारी बात जाकर अपनी बीवी को बताए और वह सिख्के दिखाए जिससे उसकी बीवी बहुत खुश हो गई अली बाबा ने अपनी बीवी को सोने के सिक्के गिनने के लिए अपने बड़े भाई कासिम के घर जाकर तराजू लाने के लिए कहा और बोला कि किसी को इस बारे में न बताएं अली बाबा की बीवी तभी कासिम के घर गई और उसकी बीवी से तरफ रहा है